राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज की वीडियो में मैं Laddu Gopal के लिए बेडशीट बनाने वाली हूँ और एक और उनके पास एक पतला सा गद्दे जैसा ही है जो कि मैंने पहले बनाया था, तो उसके लिए कवर बनाने वाली हूँ। दिखाती हूँ कि कैसे बनाती हूँ मैं इसको। तो वही मैं बनाने जा रही थी। यहाँ पे एक फैब्रिक लिया है जिसकी चौड़ाई दस इंच है और इसकी टोटल जो लंबाई ली है मैंने वो साढ़े बत्तीस इंच ली है, क्योंकि इसको डबल फोल्ड किया है तो एक तरफ से इसकी लंबाई जो है सिक्सटीन पॉइंट फाइव इंचेस है, देख सकते हो आप। चूँकि ये अंदर से फोल्ड भी होगा हाफ हाफ इंच, इसलिए मैंने एक्स्ट्रा लिया है। इसमें हाफ हाफ इंच चारों तरफ से मैंने एक्स्ट्रा लिया है, जिससे कि अंदर की साइड ये दबेगा। तो ये इसको पलट दिया है मैंने और उल्टी साइड पे मैं तीन तरफ इसमें सिलाई लगाऊंगी। उससे पहले मैं आगे की साइड जो है सिलाई लगाऊंगी एक तरफ और उसको डबल फोल्ड करके मैंने सिला है, देख सकते हो आप। इधर से हम इसके अंदर कॉटन भी डाल सकते हैं, फोम सीट भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे फोम सीट का ही यूज़ करूँगी, तो आगे दिखाती हूँ मैं आपको। ये एक पिंक कलर का फैब्रिक है जिसके अंदर मैंने फोम सीट लगाया है और इसको मैंने सिंगल ही करके लगाया है। आप चाहें तो इसको डबल करके भी फोम सीट को लगा सकते हैं। और इसको चारों तरफ से मैंने दो बार सिलाई लगाई है, जिससे कि पतला सा गद्दा सा रेडी हो गया है। और ये फोम सीट मैंने यूज़ की है इसमें, तो ये बहुत ईजिली स्टिच हो जाता है। इसको डबल फोल्ड करके भी लगाया जा सकता है, तो वो आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं फ्रेंड्स। अब मैंने इसके ऊपर का ये कवर बना लिया है और इसको चारों तरफ से सिल लूँगी, मतलब तीनों तरफ से सिल लूँगी। और सिलने के बाद जो है मैं ये पिंक कलर का जो फैब्रिक यूज़ किया है फोम सीट के लिए, इसको मैं इसके अंदर डाल दूँगी, तो ये ऊपर का कवर रेडी हो जाएगा। तो इसको मैं डाल लेती हूँ, फिर आगे दिखाती हूँ कि मैं क्या बनाने वाली हूँ। तो इसको पहले अच्छे से मैं सेट कर लेती हूँ, सेट करके आपको दिखाती हूँ। तो इसको मैंने अच्छे से सेट कर लिया है। अब इसको मैं थोड़ा सा और किनारे से सेट कर लूँगी बढ़िया से। अब इसके ऊपर चादर के लिए मैं इस कपड़े का यूज़ कर रही हूँ, उसके ऊपर ये बेडशीट बनाऊँगी। तो ये एक फैब्रिक लिया है फ्रेंड्स, और तो बेड के साइज़ के अकॉर्डिंग इसका मैंने कट किया है। अब इसको चारों तरफ से मैं फोल्ड कर दूँगी और हाफ हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया है, क्योंकि जो है इसमें और भी अलग कुछ डिज़ाइन बनाने वाली हूँ, तो दिखाती हूँ मैं। इसको फोल्ड कर लेती हूँ, उसके बाद आपको दिखाती हूँ कि आगे मैं क्या करने वाली हूँ। यहाँ पे मैंने एक फैब्रिक लिया है जिसकी जो चौड़ाई है लगभग ढाई इंच के करीब है, जिसमें मैं हाफ इंच पे निशान लगा रही हूँ।
ये हाफ इंच जो है मैं स्टिचिंग के लिए लगा रही हूँ क्योंकि मुझे इसको स्टिच भी करना है और जो है ये दो इंच के करीब नीचे की साइड रहेगा। और तो ये हाफ इंच के निशान पे मैंने एक स्टिच किया है और स्टिच करने के बाद इसकी जो स्टिचिंग है उसके पीछे के थ्रेड को मैं खींचूंगी और इसको थोड़ा सा ध्यान से करना पड़ेगा क्योंकि ये थ्रेड बार बार टूट भी जाता है। तो इसको खींच के मैं ये फ्रिल रेडी कर लेती हूँ और फ्रिल रेडी करने के बाद आपको दिखाती हूँ कि इसको आगे कैसे करना है। और इसको एक लंबी सी पट्टी लेके ही बनाएं क्योंकि एक लंबी सी फ्रिल रेडी हो जाए। वैसे ये मेरी फ्रिल जो है छोटी पड़ गई थी तो मैंने अलग से फिर से बना के इसको जॉइंट किया था। तो इसको जो है मैं पूरे में फ्रिल बना दी हूँ। अब मैं इसको जो बेडशीट बनाई थी उसके चारों तरफ मैं इस तरीके से अटैच कर दी हूँ और ये अटैच होने के बाद काफ़ी अच्छी लग रही थी, लेकिन फिर भी थोड़ा सा इस पर और भी काम रह रहा था तो वो मैं बताती हूँ कि इसके ऊपर मैंने क्या किया है। इसके ऊपर की साइड जहाँ पे मैंने इसको स्टिच किया है फ्रिल को, उसके ऊपर मैं एक वाइट कलर की लेस लगाऊंगी जिससे इसका लुक और भी ज़्यादा निखर के आएगा और बहुत ही प्यारा लुक आ रहा है लगाने के बाद। तो इस तरीके से हम इसको सेट करके उसके बाद लगा देंगे चारों तरफ से। तो इस लेस को मैं चारों तरफ ही लगाई हूँ और ये फ्रिल जो है बस तीन साइड पे लगी है, बैक साइड पे नहीं लगाई हूँ मैं। और इसके ऊपर चारों साइड से मैं ये लेस अटैच करूँगी और लेस अटैच करने के बाद इसका लुक बहुत सुंदर लग रहा था। तो आपको फाइनल लुक दिखाती हूँ मैं। और ये बेडशीट रेडी हो गई है। तो अब मैं इसको लगा के दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मैं इसको सेट करके आपको दिखाती हूँ। और ये जो मैंने गद्दे का कवर बनाया था इसको मैं यहाँ पे इस तरीके से सेट कर दूँगी। और इसको सेट करने के बाद मैं इस पर वो जो चादर बनाई है उस चादर को मैं यहाँ बिछा लूँगी, देख सकते हो आप। तो इस चादर को लगाने के बाद जो है मैं पिल्लो कवर भी बनाई हूँ। तो कान्हा जी के लिए छोटी छोटी पिल्लो थी तो उनके लिए ये कवर है जो कि बहुत ही प्यारा सा बन के आया है, देख सकते हो आप। इसको मैं सेट करके और आगे दिखाती हूँ मैं जो एक और बेडशीट बनाई हूँ वो कैसी बनी है। तो इस तरीके से जो है पिल्लो मैं लगा दूँगी उनके बेड के ऊपर। तो इस तरीके से आप भी कान्हा जी के बेड के साइज़ के अकॉर्डिंग घर पे ही बना सकते हैं अपने अकॉर्डिंग जैसा भी डिज़ाइन चाहें। तो ये तीन पिलो कवर बनी है उनके लिए और एक बेडशीट मैंने बनाई है जो कि उनको ओढ़ने के लिए बनाई है मैंने। तो इसकी लेंथ मैंने इससे ज़्यादा रखी है और चारों तरफ से ये जो है थोड़ी लटक सी रही है जो कि बहुत ही प्यारे लग रही है, बहुत प्यारा लुक आ रहा है। तो यही थी फ्रेंड्स जो है आज की वीडियो, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करिए। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।